अब आपको पता ही है फिर यह अइसा निकाला पिर इसमें एक यह रहते है आपको यह निकाल लेना है तो इसके बाद क्या करना है इसको इसा चिपका देना है कट्टू कट कट करके लेना आप इसा करेंगे तो इसके अंदर यह रहते है देखो क्वालिटी देखो आप कितना सुन्दा रहते है एक दम ब्यूटिफूल ओके यह देखो यह देखिया यह कोलव है यह इसे निकाला इसमें एक वन वन भी साइज आता है यह देखिया आशा इसके अंदर भी इसा पेपर रहता है यह क्या एक दम बेस्ट टंप है इसमें कुछ भी इंक लिकेज का आया कुछ भी इसा नहीं रहता है इसको उपर से निकालने का इसा रखा वापस इसको लॉक लगाए अब इसको क्या करने का एक और ट्रिक बता दाओ इसको रखने का इसा रखा आपने और बीच में देखो यह कट दिया हुआ है आपने कुछ जाता देन इकाल उससे फाइदा क्या होता है अपने वापर से दिखता है धेखो कौन सी कम्पनी के स्टैंप है यह दिखते है ठीक है यह देखिया दीख रहा है न अब वह अईसा ही सेम इस में भी यह ए टूडेट में fairy में यह देखो दीख च्खोंड नौल्य आधा है इसका एक ट्रिक पहले भी बता है तो मैं पिर से शेल्फिंग में बता देता हूं यह निकाला और इसका न Alexandra पूरा निकाला है आपक यह देखिए यह भी निकलना है सिर्फ यह रखना है जितना पतला रहेगा न यह सब का न क्योंकि इसमें उपर से दिखना तो है नहीं हमको ट्रेसिंग रखना है तो यह पूरा निकलना है पूरा खाली करना है यह देखिए जितना पतला रहेगा न उतना अच्छा हैगा आप पो क्वालिटी मार के दिखाऊंगा इसका भी ओके यह निकाला तो इसके लिए क्या करना है आपको यह उपर रखना है यह सब ध्यान देना है अपने को इसा प्रेश किया मार के दिखाता हूं अब zurड़ेक मारना तो आगया तीक है को अब तो आ गया हो ऐखा है और आप को दूसरा चाहिए हम लेडि का नाम क्या है क्या असा अपनों आप को फिर रुपाली हड़िये लेशक्रा कि पिसके तो ईससे नीकालने का इससे निकाला आपको इसा सेंटर में रखना है यह सब छोड़ी छोड़ी ध्यान देना है अधर समा रहा ना तो डाइडेक्ट आगे आना थी जैसा इसा ही आ रहा है ठीक है क्लियर नहीं है एक वर आवर टेस्ट करेंगा ओके अभी यह तीसरा इसमें भी इसा आपको यह निकाल लेना है और इसको देना है यहां पूरा समझने ना गया होगा शेल्फिंग कैसे अगया होता है और क्या है किव यह है इसमें अंधर रहत है को आइसा रहत है Hmm इसमें अंदर इंक रहता है ठीक है ऐसा रहता है ओके फ्रेंट थैंक यू धन्य बाद और प्लीज मेरे वीडियो के शेयर किजे लाइक किजे कमेंट किजे और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब किजे चैनल को